नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। हमारा आज का विषय है हिंदी भाषा और उसका विकास। इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे हिंदी की उपभाषाएँ व बोलियाँ। तो इसमें हमने पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों को कर लिया था, तो आज हम अन्य जो उपभाषाएँ और बोलियाँ बचती हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आने वाली बोलियों की। तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे हरियाणवी को। तो जैसे हरियाणवी नाम से ही पता चलता है कि जो हरियाणा के क्षेत्र हैं, मतलब आसपास के जो क्षेत्र हैं, वहाँ पर जो बोली या भाषाएं बोली जाती हैं वही उसी भाषा को क्या नाम दिया जाता है, हरियाणवी नाम दिया जाता है। तो इसके जो अन्य उपबोलियां हैं देखिए, वो हैं जाटू, बांगरू, चमरवा। तो जाटू नाम इसका इसलिए पड़ा क्योंकि हरियाणा में जाटों की क्या है, अधिकता है, और जिस बोली का इस्तेमाल जाट लोग करते हैं वही बोली क्या है, जाटू है, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, जाटू पड़ा। अगर इसके अन्य नामों की बात करें तो इसके अन्य नाम है बांगरू और देसवाली। जो बांगरू नाम दिया गया, ये नाम इसको दिया गया है जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा। ठीक है दोस्तों, अब हम देखेंगे इसके बोली क्षेत्र। तो बोली क्षेत्रों में आते हैं पानीपत, सोनीपत, जींद, पटियाला, हिसार और दिल्ली का कुछ देहाती हिस्सा। तो यहाँ पर इसको बोला और समझा जाता है। अब हम देखेंगे दक्षिणी हिंदी। दक्षिणी हिंदी को बहुत सारे विद्वान क्या कहते हैं कि जो दक्षिणी हिंदी है वो एक स्वतंत्र बोली ना होकर क्या है, वो खड़ी बोली हिंदी का ही रूप है, और इसीलिए वो क्या मानते हैं कि ये स्वतंत्र स्वतंत्र बोली नहीं है। लेकिन कुछ विद्वान, अन्य विद्वान कहते हैं कि ये ये क्या है, एक स्वतंत्र बोली है, और इसीलिए इन्होंने इसका जो दूसरा नाम दिया है, जो गुजरात में दक्षिणी का रूप है, वो गुजरी नाम है इसका, इसलिए इसको क्या कहते हैं, गुजरी भी कहा जाता है। और इसके बोली क्षेत्रों की अगर हम बात करें दोस्तों, तो ये बीजापुर, गोलकुंडा, मध्य प्रदेश, अहमदनगर और मुंबई, तो इन क्षेत्रों में इसको थोड़ा थोड़ा क्या है, बोला जाता है। तो ये होगी बात दक्षिणी की। अब हम देख लेते हैं कि पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आने वाली जो अन्य बोलियां हैं वो हैं बुंदेली। तो बुंदेल जो राजपूत थे, उन्होंने जहां जिस जगह पर अपना आधिपत्य जमाया, वहां पर जो भाषा बोली गई फिर बाद में उसी भाषा को नाम दिया गया बुंदेली। ठीक है, तो इसकी अगर उपबोलियों की बात करें तो इसमें है बनाफरी, लोधांती, पावरी और निबट्ठा, ये इसकी कुछ उपबोलियां हैं। अगर बुंदेली में साहित्य रचना की बात की जाए तो इसमें ईसूरी, फाग और आल्हा, तो ये जो प्रमुख रचनाएं, मतलब इसमें रचनाएं हैं, ये ही रचनाएं इसमें रची गई हैं। बोली क्षेत्रों की बात करें तो झांसी, जालौन, छतरपुर, दतिया, सागर और ओरछा, ये इसके बोली क्षेत्र माने जाते हैं। ठीक है दोस्तों, ये इसलिए मैं कम करवा रहा हूँ क्योंकि ये इतने महत्वपूर्ण नहीं है। इसमें आपको सिंपली इतना सा ही पूछा जा सकता है कि इसकी उपबोलियाँ क्या हैं या इसमें कौन सा साहित्य रचा गया है और इसके बोली क्षेत्र क्या है। ठीक है, इसका नामकरण के बारे में ही थोड़ी थोड़ी चीज़ें पूछ ली जा सकती हैं। अन्य जो है वो है कन्नौजी। तो इसका जो अन्य नाम है देखिए वो है पांचाली। तो जिसको ये पांचाली नाम दिया गया है, ये नाम दिया गया है इसको किशोरीदास वाजपेयी के द्वारा।
और अगला देखिए कन्नौजी में क्या है कि ब्रज भाषा की तरह एक समानता है। कुछ लोग क्या कहते हैं इसको, या कुछ विद्वान यूं मानते हैं कि जो कन्नौजी है वो क्या है, एक तरीके से ब्रज की ही उपभाषा है। क्यों? क्योंकि इसमें समानता ब्रज भाषा की ही तरह है। अन्य जो चीज़ है देखिए कन्नौजी में वो है कि संयुक्त स्वर प्रधान भाषा है। संयुक्त स्वर मतलब कि ये इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता है। कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है कि संयुक्त स्वर प्रधान भाषा कौन सी है। तो संयुक्त स्वर से क्या अभिप्राय है कि जहां पर दो स्वर एक साथ हों। बहुत कम देखने को मिलता है कि जहां पर दो स्वर एक साथ हों, है ना। तो ये विशेषता है किसकी, कन्नौजी की। औरत, देखिए अ और उ दोनों साथ में है, है ना। अगर हम हिंदी में देखते हैं इसको या खड़ी बोली में देखें तो औ औ जो दो मात्राओं वाला औ है तो वो होना था और आगे र और तो होना था, लेकिन यहाँ पर क्या है, अ उ र तो, तो दो स्वर यहाँ पर क्या है, इकट्ठे हैं। कौन, भौजाई, तो भौजाई में देखिए लास्ट में क्या है, ई की, ई में क्या है, बिंदी लगी हुई है, तो ये एक तरीके से नासिक्य ध्वनि की आप मतलब नाक से आवाज़ आ रही है ना, तो इसको कहते हैं नासिक्य ध्वनियाँ, ठीक है। तो ये इसकी क्या है, एक अन्य विशेषता है कि इसमें क्या है, अनुनासिकता है। अगर हम कन्नौजी के क्षेत्र की बात करें, केंद्र की बात करें, तो इसका जो केंद्र है वो कन्नौज है, और कन्नौज की बोली होने के कारण ही इसका जो नामकरण क्या पड़ा, कन्नौजी नाम पड़ा, नाम पड़ा, ठीक है। इसके बोली क्षेत्र हैं देखिए इटावा, फर्रुखाबाद, हरदोई, पीलीभीत, कानपुर और शाहजहांपुर। तो ये इसके बोली क्षेत्र हैं। इन बोली क्षेत्रों को आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं कि जैसे मैंने अपनी सुविधा अनुसार ये बनाया था कि कन्नौज के शाहजहां के कान पर हर पीली ईंट फुर्र हुई, तो इस तरीके से भी आप इसको याद रख सकते हैं अगर आप चाहें तो, ठीक है दोस्तों। तो अनुनासिकता मैंने आपको पहले ही बता दिया कि कन्नौजी में क्या है, अनुनासिकता है। तो ये हो गया कन्नौजी और पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आने वाली जो भी बोलियां थी। आइए अब हम देखते हैं अगली जो उपभाषा है वो है राजस्थानी हिंदी। तो राजस्थानी हिंदी को दोस्तों क्या कहा जाता है कि ये मालवा जनपद की भाषा है। विद्वान इसको क्या मानते हैं कि मालवा जनपद की भाषा क्या है, राजस्थानी हिंदी है। तो राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत जो चार बोलियां आती हैं वो हैं मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती और मालवी। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं मारवाड़ी। तो मारवाड़ी का जो अन्य रूप है देखिए वो है सौराष्ट्री, ठीक है। तो इसको क्या नाम दिया जाता है, सौराष्ट्री। और इसका दूसरा नाम है पश्चिमी राजस्थानी। पश्चिमी राजस्थानी के नाम से भी किसको जाना जाता है, मारवाड़ी को जाना जाता है। अगर हम इसके प्राचीन नाम की बात करें तो इसका प्राचीन नाम या पुराना नाम है मरुभाषा। यहाँ की उपबोलियां हैं मेरवाड़ी, सिरोही, ढूंढारी। बोली क्षेत्रों में जोधपुर, अजमेर, किशनगढ़, मेवाड़, सिरोही, जैसलमेर इत्यादि। मतलब ये ये इसके क्या है, बोली क्षेत्र हैं, यहाँ यहाँ पर इसको बोला जाता है। तो ये हो गई मारवाड़ी की बात दोस्तों। अब हम देख लेते हैं जयपुरी, जिसको कहा जाता है पूर्वी राजस्थानी। अगर हम जयपुरी के पुराने नाम की बात करें तो इसका पुराना नाम है ढूंढानी, या फिर कुछ लोग कहते हैं ढूंढाड़ी, ठीक है।
ये जो इसके जो बोली क्षेत्र हैं देखिए ये संपूर्ण जयपुर क्षेत्र में ही बोली जाती है सिवाय शेखावटी के। तो जो शेखावटी है वहाँ पर इसको नहीं बोला जाता है। वहाँ पर जो हमने पीछे पढ़ा था मारवा मारवाड़ी, तो मारवाड़ी जो है वो कहाँ पर बोली जाती है? शेखावटी में। वहाँ शेखावटी में ही मारवाड़ी का क्या है, शुद्ध रूप इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो शेखावटी के सिवाय पूरे के पूरे जयपुर क्षेत्र में क्या है, किसको बोला जाता है? जयपुरी को बोला जाता है, ढूंढानी को बोला जाता है, ठीक है। अगली जो है देखिए वो है मेवाती। तो मेवाती को अन्य नाम जो दिया गया है वो है उत्तरी राजस्थानी। तो मेवाती नामकरण इसका इसलिए पड़ा क्योंकि वहाँ पर क्या है कि मेयो जाति है और मेयो जाति के लोगों के द्वारा जो बोली बोली जाती है उन्हीं की बोली को क्या कहा गया, मेवाती बोला गया, है ना। इसके जो बोली क्षेत्र हैं अलवर, गुड़गांव, भरतपुर, ठीक है, और वहाँ के आसपास के जितने भी क्षेत्र हैं वही क्या हैं, इसके बोली क्षेत्र हैं। और इसकी जो मिश्रित बोली है वो है अहीरवाटी, ठीक है। तो ये ये था मेवाती। अगली जो आखिरी बोली है जो पश्चिमी सॉरी जो राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत आती है वो है मालवी, और इसको कहा जाता है दक्षिणी राजस्थानी। तो मालवी देखिए पहले भी हमने कहा कि मालवा जनपद की भाषा है और उज्जैन के आसपास के क्षेत्र की भाषा होने के कारण ये नाम पड़ा। तो उज्जैन के आसपास का जो क्षेत्र है उसी को क्या कहा जाता है, उसी को मालवा कहा जाता है, और वहां पर जो बोली बोली जाती है उसी को हम क्या कहेंगे, मालवी कहेंगे। तो ये हो गया दोस्तों राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत आने वाली चार बोलियां और उनके बारे में हमने थोड़ी संक्षिप्त सी जानकारी आपको दी है। अब हम पढ़ेंगे आगे जो पहाड़ी हिंदी है। तो पहाड़ी हिंदी का हम अगर इसकी विकास की बात करें तो दोस्तों ये खस प्राकृत से इसका विकास हुआ है। बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि पहाड़ी हिंदी का विकास किस प्राकृत से हुआ है, तो हमें इसकी जानकारी होनी चाहिए कि ये खस प्राकृत से विकसित हुई है। पहाड़ी हिंदी को विद्वानों ने दो भागों में विभाजित किया है, एक तो पश्चिमी पहाड़ी और दूसरा मध्यवर्ती पहाड़ी। जो मध्यवर्ती पहाड़ी है उसके अंतर्गत जो आने वाली दो बोलियां हैं, उन्हीं दो बोलियों का क्या है वर्णन, या उन्हीं दो बोलियों को विद्वान मानते हैं किसके अंतर्गत, पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत दो बोलियों को ही मानते हैं। कौन कौन सी थी? पहली आपकी गढ़वाली और दूसरी कुमायूनी। तो मध्यवर्ती और पश्चिमी पहाड़ी, तो पश्चिमी पहाड़ी को नहीं लेंगे हम, हम किसको लेते हैं, मध्यवर्ती पहाड़ी को। तो मध्यवर्ती पहाड़ी मतलब पहाड़ी क्षेत्रों के जो मध्य का भाग है वहां पर जो बोली बोली जाती है उसी को कहा जाता है मध्यवर्ती पहाड़ी। और ये नाम किसने दिया है मध्यवर्ती पहाड़ी, ये नाम दिया है जॉर्ज ग्रियर्सन ने। तो इसके अंतर्गत गढ़वाल, जो पहली गढ़वाली है तो उसका जो केंद्र है वो है गढ़वाल, ठीक है, इसीलिए इसका नाम पड़ा गढ़वाली। और वहाँ की जो उपबोलियाँ हैं यह श्रीनगरिया, राठी, सलानी, दसौली और टेहरी, तो ये उपबोलियाँ हैं वहाँ की प्रमुख। अगर साहित्य की बात करें इसमें तो साहित्य रचना न के बराबर हुई है, लेकिन जो लोक साहित्य है वो अधिक इसमें लिखा गया है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया गढ़वाली। अब हम बात करेंगे जो दूसरी बोली आती है पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत, वो है कुमाऊनी। तो कुमाऊनी में देखिए कुमाऊनी में क्या है कि इसमें राजस्थानी का अधिक प्रभाव देखने को मिलता है और इसीलिए बहुत सारे लोग कहते हैं कि जो कुमाऊनी है वो क्या है, वो राजस्थानी की एक तरीके से उपभाषा मानी जाती है, ठीक है। और इसके जो बोली क्षेत्र हैं देखिए, जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि जो कुमाऊनी है या कुमाऊन क्षेत्र है, जिसको पूरा, जिसका पुराना नाम कुरुमांचल भी था, तो वहाँ पर जो भाषा बोली जाती है वही क्या है, वो कुमाऊनी है। और इसकी जो बारह उपबोलियां हैं जिनमें खस इसकी क्या है, प्रमुख उपबोली है, ठीक है दोस्तों। अगर हम बात करें पहाड़ी हिंदी की, तो इसकी अन्य जो बोलियां हैं जो गढ़वाली और कुमाऊनी को छोड़ के हैं वो है नेपाली। नेपाली हिमाचल प्रदेश के शिमला, मंडी, चंबा, सिरमौर आदि क्षेत्रों में बोली जाती है। कई बार एग्जाम में ऐसी पूछ लिया जाता है कि जो नेपाली है वो कहाँ पर बोली जाती है, तो ये हिमाचल प्रदेश के कुछ एक जगह है जहाँ पर इसको बोला जाता है। तो ये थी दोस्तों पहाड़ी हिंदी। अब हम देखेंगे पूर्वी हिंदी। तो पूर्वी हिंदी में दोस्तों जो सबसे महत्वपूर्ण बोली है वो है अवधी, और अवधी को ही हमारे यूजीसी नेट के पाठ्यक्रम में रखा गया है, जिसकी विशेषताओं को भी चिन्हित किया गया कि उसको हमें देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें अवधी की, तो अवधी में देखिए इसको प्रधान बोली बोला जाता है। प्रधान बोली इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये क्या है, पूर्वी हिंदी की सबसे प्रमुख बोली है, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, प्रधान बोली, ठीक है। इसका जो केंद्र है वो अवध, जो अयोध्या था रामचंद्र जी वाला, वही इसका क्या है, केंद्र है। अगर हम इसके क्षेत्र की बात करें, देखिए हरदोई के अलावा संपूर्ण अवध प्रांत, हरदोई, हरदोई में कौन सी बोली जाती थी, कन्नौजी, ठीक है। तो हरदोई में कन्नौजी हो गई, लेकिन उसके अलावा अवध में जितने भी प्रांत आते हैं, अवध के जो अवध प्रांत में जो अन्य जो स्थान आते हैं वहां पर क्या है, इसको बोला जाता है। अगर इसके अन्य नाम की बात करें तो कोसली और बैसवाड़ी। देखिए कोसली नाम इसको क्यों दिया गया, क्योंकि जो अवध का पुराना नाम था, जो प्राचीन नाम था, वो क्या था, कोसल था, और इसी के चलते इसका नाम क्या पड़ा, कोसली पड़ा। इसका अन्य नाम एक और नाम है बैसवाड़ी, और ये नाम इसको दिया गया है डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के द्वारा। तो बैसवाड़ी नाम किसने दिया, भोलानाथ तिवारी ने दिया है, ठीक है। और प्रथम उल्लेख की बात करें तो जो देशी भाषा के रूप में इसका पहला उल्लेख मिलता है वो मिलता है कुबलयमाला में। तो कुबलयमाला किसकी रचना है, ये रचना है कुबलयमाला रचना किसकी है, उद्यतन सूरी की। और इसकी रचना जो रचना काल जो है वो आठवीं शती में हुआ है, इसका, इसकी रचना हुई है। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि कुबलयमाला किसकी रचना है, तो हमें ये भी याद होना चाहिए। और किस भाषा का इसमें वर्णन मिलता है हमें, कोसली का या अवधी का, वो भी देशी भाषा के रूप में, ठीक है। तो इसका जो पहला काव्य है देखिए वो है चंदायन। तो चंदायन किसकी रचना है, मुल्ला दाऊद की, और ये तेरह सौ सत्तर ईस्वी में रची गई है। तो ये थे अवधी के बारे में थोड़ी सी इसकी जानकारी कि अवधी कहाँ से निकली हुई है और इसके बोली क्षेत्र क्या है, है ना। अब हम पढ़ेंगे कि अवधी में साहित्य कितना रचा गया। तो अवधी की बात अगर करें तो ब्रज भाषा के बाद सबसे ज़्यादा साहित्य रचना किसी बोली में हुई है तो वो है अवधी, है ना। किसी बोली में हुई है? अवधी बोली में हुई है। देखिए तुलसीदास, जिन्होंने लगभग बारह के आसपास जिनकी महत्वपूर्ण जो प्रमुख रचनाएं हैं उनमें से इन्होंने लगभग आधी जो किस में लिखी हैं वो अवधी में लिखी हैं। रामचरितमानस जिसकी रचना 1540 के आसपास हुई थी, ये भी इन्होंने किस में लिखी है, सॉरी 1574 के आसपास हुई थी, तो वो किस में लिखा है इन्होंने, अवधी भाषा में ही लिखा है। और इनकी अन्य रचनाएं देखिए, रामाज्ञा प्रश्न, पार्वती मंगल और जानकी मंगल और बरबरमायण, ये भी किस में है, ब्रज भाषा में। जायसी का पद्मावत ये अवधी में है, सॉरी। और कुतुबन का मृगावती, उस्मान का चित्रावली और नूर मोहम्मद का इंद्रावती, ये जो सब रचनाएं हैं ये किस में रची गई हैं, अवधी में। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो अवधी का साहित्य वो बहुत संपन्न है, है ना, उसमें वो बहुत ही विस्तृत है एक तरीके से। तो ये हो गया अवधी। अब हम देख लें, देखते हैं अवधी की क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो इसमें जो पहली विशेषता है देखिए, नौ के स्थान पर नौ का प्रयोग। तो जैसे गुण होगा तो उसका हो जाएगा गुण, ड के स्थान पर र, लड़का होगा तो लड़का, ठीक है, श के स्थान पर ख, जैसे भाषा हो गया तो भाखा, री के स्थान पर री, ऋषि का ऋषि हो जाएगा, श श के स्थान पर स, है ना, ये एक इसकी अलग विशेषता है। अंत में व के स्थान पर उ, जैसे ना बोलना होगा तो वो क्या बोलेंगे, नाउ। तो अधिकांश शब्द इसमें क्या है, वाकारांत। वाकारांत मतलब जहां पर वा से उसमें क्या है, उनका शब्दों का क्या है, समापन हो रहा हो वा से, ठीक है, जैसे जगदीश से हो गया जगदीश हुआ, ठीक है। तो ये इसकी महत्वपूर्ण कुछ विशेषताएं हैं। अब हम देख लेते हैं अन्य जो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आने वाली बोलियां हैं। तो सबसे पहले इसमें आती है बघेली। तो बघेली, बघेलखंड की जो बोली है वही क्या है, बघेली है। अन्य नाम है इसके रिवाई, दक्षिणी अवधी। इसको अन्य नाम क्या दिए गए हैं, रिवाई और दक्षिणी अवधी। रिवाई नाम इसको इसलिए दिया गया क्योंकि रीवा के आसपास जो बोली बोली जाती थी उसी को क्या कहा गया, रिवाई कहा गया। और इसका जो केंद्र है वो क्या है, वो रीवा है। और इसकी जो उपबोलियां हैं वो है निबट्ठा, गहोरा और जुड़ार, ये इसकी उपबोलियां हैं। तो ये था बघेली। अब हम देखते हैं छत्तीसगढ़ी। तो छत्तीसगढ़ी का अन्य नाम है खलटाही लरिया और उपबोलियां सरगुजिया, सदौरी और बेगानी। तो ये हो गया पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आने वाली बोलियां। अब हम अंत में देखेंगे बिहारी हिंदी। तो बिहारी हिंदी को भी विद्वानों ने दो भागों में बांटा है। पहला है इसमें पूर्वी बिहारी, दूसरा है पश्चिमी बिहारी। पूर्वी बिहारी के अंतर्गत जो बोलियां आती हैं वो मैथिली और मगही, और पश्चिमी बिहारी के अंतर्गत आती हैं आती है जो बोली वो है भोजपुरी। तो सबसे पहले हम देखेंगे भोजपुरी। तो भोजपुरी जो भोजपुर जनपद के आसपास जो बोली बोली जाती थी उसी का नाम है भोजपुरी, और इसका केंद्र भी भोजपुर जनपद ही है। और भोजपुरी के बारे में जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये सर्वाधिक बोली जाने वाली बोली है। मतलब सब संख्या के आधार पर अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा जो बोली बोली जाती है भारतवर्ष में वो कौन सी है, भोजपुरी बोली वाले लोग यहाँ पर मिलते हैं।
ठीक है, अगर हम इसके बोली क्षेत्र की बात करें तो भोजपुर, शाहबाद, छपरा, चंपारण, गोरखपुर, देवरिया, गाजीपुर, बलिया और बनारस, यहाँ पर इसको बोला जाता है। साहित्यकारों की बात करें तो भिखारी और ठाकुर, इन्होंने भोजपुरी में साहित्यिक रचना की है और भोजपुरी का जो लोकनाट्य है वो है विदेशिया। ये N T U G C NET के एग्जाम में शायद एक बार पूछा भी गया था कि विदेशिया कहाँ का लोकनाट्य है, तो वो भोजपुरी का है। और साहित्य रचना भोजपुरी में करने के कारण ठाकुर को क्या कहा जाता है, भोजपुरी का शेक्सपियर भी कहा जाता है। तो ये थे भोजपुरी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। अब हम देख लेते हैं मगही। तो मगही जो है वो मागधी का विकसित रूप है। मगही के संबंध में जॉर्ज ग्रियर्सन लिखते हैं कि मगही मैथिली से इतनी मिलती जुलती है कि उसे मिथिला की, मैथिली की ही एक उपबोली माना जा सकता है। तो जैसे मिथिला मेरे मुंह से अभी निकला, तो मिथिला की भाषा होने के कारण अगली जो हम बोली पढ़ने जा रहे हैं वो क्या है, वो मैथिली है। तो आइए अब देख लेते हैं मैथिली भाषा को, मैथिली बोली को। तो मैथिली का तो उस दूसरा नाम है देखिए, वो है देसिल बहना। तो देसिल बहना जैसे ही हम सुनते हैं तो हमारे मन में एक ही बात आ जाती है कि विद्यापति। तो देसिल बहना जो नाम दिया है वो विद्यापति ने ही दिया है, इसीलिए तो उन्होंने कहा देसिल बहना सब जन मिठा तै तैसन जपहूँ अबट्ठा। मतलब कि देसिल बहना जो नाम दिया है वो किसके द्वारा दिया गया है, विद्यापति के द्वारा दिया गया है। उसका अर्थ है देशी भाषा। तो दूसरा नाम है इसका तिरहुतिया। अब मैथिली के संबंध में एक महत्वपूर्ण चीज़ है दोस्तों, वो है कि जो आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाएं हैं उनमें एकमात्र ऐसी बोली है जो मैथिली है। जो जितनी भी हम बोलियां कर रहे हैं अठारह, उनमें से सिर्फ कौन सी है, मैथिली ही शामिल है। किसमें, आठवीं अनुसूची में। तो आठवीं अनुसूची में कौन कौन भाषाएं हैं ये हम आगे आने वाली वीडियोस में देखेंगे। ठीक है, तो इसकी जो छह उपबोलियां हैं इसकी, इसके साथ ही साथ इसके क्षेत्र दरभंगा, पूर्णिया, किशनगंज, मधुबनी, समस्तीपुर, जमशेदपुर, देवघर, यहाँ यहाँ ये बोली जाती है। और भारत के बाहर भी बोली जाने वाली ये बोली है, जो भारत के बाहर ही है, जैसे नेपाल के लगभग बारह या आठ जिलों में बोली जाती है, बारह या आठ जिलों के आसपास ऐसी कुछ संख्या है इसमें, वहाँ पर इसको क्या है बोला जाता है। ठीक है, तो साहित्यिक रूप से संपन्न है मैथिली बोली। तो रचनाकार हैं इसके विद्यापति और नागार्जुन। तो विद्यापति को साहित्य रचना मैथिली में करने के कारण ही क्या कहा जाता है, मैथिल कोकिल के नाम से जाना जाता है। और जो दूसरे साहित्यकार हुए नागार्जुन, जिन्होंने, जिनका वास्तविक नाम क्या है, वैद्यनाथ मिश्र है, और यात्री उपनाम से जिन्होंने अन्य रचनाएं भी रची हैं, यात्री के उपनाम से भी। और नागार्जुन को ही मैथिली पर एक रचना है पत्रहीन नग्न गाछ, इसके, इस पर इनको क्या है, साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि मैथिली का जो साहित्य है वो काफ़ी संपन्न है। ठीक है दोस्तों, तो अंतिम जो इसका बिंदु है जो मैथिली के से संबंधित है वो है कि झारखंड में द्वितीय राजभाषा का दर्जा किसको प्राप्त है, मैथिली हिंदी को ही प्राप्त है। तो दोस्तों ये थी मैथिली के बारे में कुछ जानकारी और इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो मैंने आपके बीच में रखे। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।